अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ turkish Girsan M C twenty seven E nine millimetre pistol की मास्टर कॉपी। ये पिस्टल semiautomatic है। फॉर सेफ्टी पर्पस हम इसका मैगजीन निकाल लेते हैं एंड इसके चैम्बर में चेक करेंगे बुलेट है या नहीं है। ये पिस्टल एम्प्टी है। इस पिस्टल के साथ आपको दो मैगजीन्स मिल जाते हैं जो कि 15 शॉट हैं। आप इस पिस्टल की फिनिशिंग देखें, काफ़ी नीट एंड क्लीन इस पिस्टल को बनाया गया है। डबल टोन कलर के अंदर है, ग्रेफाइट कलर की इसकी स्लाइड है एंड ब्लैक कलर का फ्रेम है। स्लाइड के ऊपर होल्स बनाए गए हैं इसको स्पोर्ट्स लुक देने के लिए। एंड इस पिस्टल का जो मटेरियल है वो स्टेनलेस स्टील के अंदर बनाया गया है इस पिस्टल को। एंड इसकी जो ग्रिप है वो प्लास्टिक की है। अगर इस पिस्टल के फीचर्स की बात की जाए तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये पिस्टल डबल एक्शन है, थ्री डॉट साइट इसके अंदर दिया गया है, रेल बनाई गई है लेज़र साइट के लिए and frame mounted decock lever है सेफ्टी के लिए। इस लीवर को हम ऊपर करेंगे तो अब आपका पिस्टल लॉक हो गया है, ये पिस्टल फायर नहीं करेगा। नीचे की तरफ करेंगे तो अनलॉक हो गया, अब आप फायर कर सकते हैं। इस पिस्टल की जो स्लाइड है वो बहुत ज़्यादा थिन है, ग्रिप करने में थोड़ा सा मुश्किल आती है इस पिस्टल को। जिन लोगों को थिन स्लाइड पसंद है वो इस पिस्टल को ले सकते हैं। एंड अगर इस पिस्टल की बैरल की बात की जाए तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की इस पिस्टल को बैरल लगाई गई है। 3.87 इंचेस की इसकी बैरल है एंड ये काफ़ी लाइट वेट पिस्टल है। इसका जो वेट है वो 650 ग्राम है। अगर इस पिस्टल के लेंथ की बात की जाए तो 7.24 इस पिस्टल की लेंथ है एंड इस पिस्टल की जो हाइट है 5.59 इंचेस है एंड इस पिस्टल की जो चौड़ाई है वो 1.31 इंचेस है। आप इसको इजीली ग्रिप कर सकते हैं। इस पिस्टल का जो साइज है वो ना ही फुल लेंथ पिस्टल है और ना ही कॉम्पैक्ट है, मीडियम साइज ये पिस्टल है एंड आप इजीली इसको हाथ पे ग्रिप कर सकते हैं इस पिस्टल को। अगर इस पिस्टल के प्राइस की बात की जाए इस क्वालिटी के अंदर तो तैंतीस हज़ार रुपये में ये आपको मिल जाएगा, थर्टी थ्री थाउजेंड में। अब मैं आपको इसकी असेंबलिंग एंड Disassembling करके दिखाता हूँ। इस पिस्टल को डिसअसेंबल करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसका मैगजीन निकाल लेंगे। ये इसका लॉक मैकेनिज्म है एंड ये इसका बटन है। आपने पिस्टल को कुछ इस तरह होल्ड करना है कि आप इसकी स्लाइड को कुछ देर के लिए होल्ड कर सकें पीछे की तरफ। फर्स्ट ऑफ ऑल स्लाइड को थोड़ा सा पीछे की तरफ पुश करेंगे, देन इसी के मैगजीन के साथ इस बटन को प्रेस करेंगे एंड ये इसका लॉक बाहर आ गया एंड ये इसकी स्लाइड अब बाहर की तरफ आ गई है इजीली। ये इसका स्प्रिंग गाइडेड रॉड है एंड ये इसकी बैरल है, आप देख सकते हैं अच्छी क्वालिटी की लगी हुई है। एंड ये इसकी स्लाइड का इनसाइड व्यू।
ये इसका फ्रेम है, आप देख सकते हैं अंदर से। अब इसको असेंबल करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसमें बैरल लगाएंगे, then spring guided rod, then इसकी स्लाइड को हम इसके फ्रेम के साथ अटैच करेंगे एंड ये जो लॉक का बटन है इसको अंदर डालेंगे एंड थोड़ा सा स्लाइड को पीछे की तरफ पुश करेंगे एंड इस बटन को प्रेस करेंगे एंड आपका पिस्टल असेंबल हो गया। मज़ीद वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस कर लें।